नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प डिस्कशन करने वाले हैं india से जुड़ा हुआ और india के two front challenge के बारे में। तो हम लोग बात करने वाले हैं क्या है ये two front challenge और किस तरह india को डील करना चाहिए इस two front challenge को। बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, अगर आप पॉलिटिकल साइंस से है तो it's a very very important article written by Happyman Jacob, right, a political analyst. इसके अलावा दीपेंद्र सिंह हुड्डा भी है। Deepender Singh Hooda will give you the basically the uh, military perspective, right? So we're going to talk about that. What is two front challenge or how are we going to deal with it? Some prescriptions for us. So let us begin. उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं इन आईडीज पे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा StudyIQ स्मार्ट कोर्स लाया है आपके लिए फॉर UPSC 2021। ज्यादा जानकारी के लिए डाउनलोड करें ऐप गूगल प्ले स्टोर से। चलिए पहले हम लोग बात करते हैं india के डिलेमा के बारे में, ताकि हम लोग समझे two front challenge है क्या। क्या ये two front challenge अभी की कोई नई डेवलपमेंट है या फिर हम या फिर हमें इस चीज के बारे में पहले से ही पता है? देखिए, अगर हम लोग बात करें एंशिएंट टाइम्स की, एंशिएंट टाइम से ही हम जानते हैं कि India has been a champion with regard to international relations, foreign policy. Kautilya की अगर हम लोग बात करें, कौटिल्य या फिर चाणक्य का जो अर्थशास्त्र है, वहां पे उन्होंने एक मंडला थ्योरी दिया हुआ है। इस मंडला थ्योरी में वो कहते हैं कि अगर कोई भी किंग हो, इस किंग को हम जोड़ सकते हैं देश के साथ जो अभी का है, कोई भी किंग हो या देश हो, अगर वो अपनी पावर बढ़ाना चाहता है, अगर वो पावर को बरकरार रखना चाहता है, तो उन्हें ये मंडला थ्योरी समझना बहुत जरूरी है। वो कहते हैं कि जो किंग होता है, देखिए यहां पे किंग, द एस्पायरिंग किंग और विजिगीषु जो होता है, अगर उसे पावर बढ़ानी तो उसे समझना है कि कौन उनके दुश्मन है और कौन उनके मित्र है। और कौटिल्य कहते हैं कि कोई भी देश या कोई भी किंग यहां पे आप पकड़े तो आपके जो नेबर होते हैं, आपके जो पड़ोसी मुल्क होते हैं, पड़ोसी देश होते हैं, वो आपके दुश्मन होते हैं। फ्रंट साइड में अरी कहा जाता है, आपको नाम के ऊपर फोकस करने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसका सार समझिए। वो कहते हैं कि आपके पड़ोसी मुल्क आपके दुश्मन होते हैं और उनके पड़ोसी आपके मित्र होते हैं। आगे की तरफ अरी और पीछे की तरफ पार्श्व निग्रह, मतलब two enemies on the front side, on the rear side, और उनके जो एनिमीज होते हैं वो आपके मित्र होते हैं। तो यहां पे बहुत सारे टर्मिनोलॉजीज उन्होंने दिए हैं। मंडला मतलब सर्कल के ऊपर सर्कल बनाते हैं, पहला पड़ोसी आपका दुश्मन, उनका पड़ोसी आपका मित्र, फिर उनका पड़ोसी आपका दुश्मन। तो इस तरह से वो एक्सप्लेन करते हैं। This was from ancient times. हम लोग इसके बारे में क्यों बात कर रहे हैं? देखिए, अगर हम लोग इस एंशिएंट थ्योरी को जोड़े india के साथ, अभी भी अगर india या फिर साउथ एशियन पॉलिटिक्स देखें तो बहुत ही सिमिलर है। यहां पे देखिए, india की बात करें तो एक तरफ है pakistan, नेबर कंट्री, एडवर्सरी से, और एक तरफ है चाइना, वो भी एडवर्सरी है। तो similar to आपकी जो मंडला थ्योरी है कि फ्रंट में एक एनिमी है, रेयर में एक एनिमी है। उसके अलावा वो बात करते हैं उदासीन और मध्यमा की, जो समझ लीजिए कि other states, for example United States, Russia, Japan etcetera, you can talk about all these countries, right. But अगर हम लोग इसी रीजन में देखें तो आप pakistan के पड़ोसी को देखिए, ईरान, ईरान हमारा मित्र है। अगर आप अफगानिस्तान को देखिए, pakistan का पड़ोसी हमारा मित्र है। अगर आप चाइना के पड़ोसियों को देखिए, फॉर एग्जांपल जापान, जापान हमारा मित्र है। तो to a large extent Mandala theory does apply to us. तो ये तो कौटिल्य बहुत पहले कह चुके हैं कि आपके जो एनिमी होते हैं तो दोनों तरफ है, रेयर फ्रंट, राइट। चलिए बात करते हैं अभी के समय की। अगर हम लोग बात करें टू फ्रंट वॉर के बारे में, यानी कि दो बाउंड्रीज पे, दो बॉर्डर्स पे वॉर, क्या india इस चीज के लिए तैयार है? क्या हमारे फॉरेन पॉलिसी डोमेन में, सिक्योरिटी डोमेन में इसकी बातें होती हैं? देखिए, जब भी मेंशन आता है टू फ्रंट वॉर का तो दो कॉन्ट्रास्टिंग ओपिनियन आते हैं। पहला ओपिनियन तो मिलिट्री का है। मिलिट्री क्लियरली कहता है कि भैया दो फ्रंट वॉर है, हमें तैयार होना चाहिए। एक तरफ है pakistan, एक तरफ है चाइना, तो वी शुड बी रेडी, क्योंकि pakistan के साथ 1947 में वॉर हो चुका है, 65 में हो चुका है, चाइना के साथ 1962 में वॉर हो चुका है पहले, राइट। तो दोनों तरफ से भी एडवर्सरीज है, वो कहते हैं कि बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है कि हम लोग एक समय पे ऐसा आ सकता है कि हम लोगों को दोनों सीमाओं पे लड़ाई लड़नी पड़ेगी, क्योंकि अभी हम लोग देखें चाइना pakistan की मित्रता तो बहुत ज्यादा है गहरी, तो मिलिट्री कहता है कि हमें अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटी को बढ़ाना चाहिए ताकि हम दोनों सीमाओं पे वॉर लड़ने के लिए तैयार रहें, राइट। लेकिन अगर हम लोग पॉलिटिशियंस की बात करें, उनका पहलू एक और है, वो कहते हैं कि टू फ्रंट वॉर जो है उसका थ्रेट बहुत ही ज्यादा हाइप किया गया है। किसने? मिलिट्री ने हाइप किया है, क्योंकि मिलिट्री को चाहिए रिसोर्सेस ताकि वो अपनी कैपेबिलिटी बढ़ाए। तो दो पहलू आ गए, एक कहता है कि है, एक कहता है कि नहीं है, राइट। तो आज हम लोग ये क्यों बात कर रहे हैं, है या नहीं है? देखिए, चलिए अगर हम लोग आज की ऑब्जर्वेशन करते हैं, हम लोग जानते हैं कि मई 2020 से india और चाइना की तनाबनी चल रही है बॉर्डर के ऊपर, राइट। हम लोगों ने देखा है कि मिलिट्री स्टैंड ऑफ हो चुका है गलवान में, हम कह सकते हैं भीषण लड़ाई भी हो चुकी है, मुक्केबाजी हो चुकी है, भारत के कई सोल्जर शहीद हो चुके हैं, चाइना की तरफ से भी उनके सोल्जर्स मारे गए हैं, राइट। तो स्टैंड ऑफ चल रहा है। इससे क्या पता चल रहा है, अभी चाइना बॉर्डर पे यानी कि लद्दाख में तो प्रॉब्लम चल ही रही है, लेकिन अगर हम लोग pakistan के बारे में बात करें तो दोनों तरफ से प्रॉब्लम। देखिए, pakistan से तो लाइन ऑफ कंट्रोल की सिचुएशन काफी खराब है। अगर हम लोग बात करें 2017 से ही, देखिए अगर हम लोग अटैक की बात करें, स्पेशली उरी अटैक, उरी, पठानकोट, पुलवामा के बाद india ने स्ट्रॉन्ग आर्म टैक्टिक्स किया, india भी मुंह तोड़ जवाब दे रहा है pakistan को, सर्जिकल स्ट्राइक किया। तब से हम लोग देख रहे हैं कि काफी ज्यादा बॉर्डर के ऊपर टेंशन है। इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें 2017 से कम से कम 4 गुना बढ़ चुका है सीज फायर वायलेशन दोनों तरफ से। और although not confirmed reports, but reports ये कह रही हैं कि pakistan ने अपने ट्रूप्स बढ़ा दिए हैं, 20,000 ट्रूप्स उन्होंने भेजे हैं गिलगित बल्तिस्तान रीजन में।
कब से? जब से india और चाइना का स्टैंड ऑफ शुरू हुआ है। तो pakistan की तरफ से थ्रेट है, चाइना की तरफ से हम लोगों ने ऑलरेडी बात कर ली है कि मई 2020 से थ्रेट चल ही रहा है। चाइनीज की जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी है और हमारी आर्मी के बीच एक मुठभेड़ भी हो चुका है, तो दोनों तरफ से india फंसा हुआ है। तो two front war is quite a possibility now. तो आज ये डिस्कोर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है कि हमें दोनों तरफ से भी, दोनों बॉर्डर पे भी लड़ाई करने के लिए साइमल्टेनियसली एक ही साथ तैयार होना चाहिए। लेकिन अगर हम लोग बात करें चाइना और pakistan की, चलिए चाइना pakistan का लिंक तो बहुत ही क्लोज रहा है पहले से ही। देखिए 1956 में ही चाइना और pakistan ने ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप साइन कर ली थी। 1965 में जब india और pakistan का वॉर हुआ था, चाइना ने pakistan को सपोर्ट किया, india को अग्रेसर कहा। 1971 में जब india ने बांग्लादेश को लिबरेट किया तब तो चाइना ने आउटराइटली सपोर्ट किया। इनफैक्ट तब उनको यूएसए का भी सपोर्ट था, आज नहीं है हम लोग कह सकते हैं बहुत हद तक। इसके अलावा 1980 के दशक में चाइना ने हेल्प किया pakistan को न्यूक्लियर पावर बनने में। दोनों की मित्रता काफी गहरी है। और अगर हम लोग बात करें 21वीं सदी में तो हम लोग कह सकते हैं कि Pakistan is very very close, या फिर हम कह सकते हैं कि pakistan चाइना की दुल्हन है, वो उनको प्लीज करने की बहुत ज्यादा कोशिश कर रहे हैं। देखिए बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। 2004 में pakistan ने अपने यहाँ पे चाइनीज प्रेसिडेंट के नाम पे एक रोड रख दी, ज़ाओ एनलाई रोड बनाई pakistan में। जैसे ही सीपीसी अनाउंस हुआ, Pakistan was very very happy, तो billions of dollars have already come. In fact उन्होंने चाइनीज मिलिट्री को वेलकम कर दिया अपने देश में, चाइनीज मिलिट्री प्रेजेंस है सीपीसी के लिए। 2015 में पंद्रह में उन्होंने एक 20 रुपए का कॉइन बनाया जिसके ऊपर pakistan और चाइना दोनों के फ्लैग डाले थे to commemorate the friendship, right. तो Pakistan is trying to please China, very good friendship is already there. अगर हम लोग मिलिट्री लेवल पे बात करें तो चाइना ने सपोर्ट किया है pakistan को, 1965 वॉर में स्टेटमेंट दिया, 1971 वॉर में भी उन्होंने सपोर्ट किया pakistan को। अभी हाल ही में आर्टिकल 370 जब अब्रोगेट हुआ था 2019 में, तो वहां पे भी चाइना ने एक स्टेटमेंट जरूर दिया था जम्मू एंड कश्मीर पे। और चाइना pakistan की काफी ज्यादा मिलिट्री अलायंस भी है। शाहीन नामक एक चाइना और pakistan का एयरफोर्स एक्सरसाइज होता है। Almost 73% of Pakistan arms and ammunition are supplied by China. इसका मतलब है कि दोनों में काफी गहरी मित्रता है। तो इसीलिए हम लोग रिएक्शन भी देख रहे हैं कि चाइना की तरफ से जैसे स्टैंड ऑफ हुआ तो pakistan ने भी अपनी तरफ से मुहिम बढ़ा दी। लेकिन एक्सपर्ट जरूर कहते हैं कि pakistan और india का मुकाबला नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि Pakistan will not directly come and fight with India, right, that is not a possibility. लेकिन pakistan हाइब्रिड वॉर जरूर करेगा, यानी कि एक तरफ से जब चाइना लड़ाई करने आएगा तो pakistan अपनी तरफ से छोटी मोटी लड़ाई जरूर करेगा, वो करेंगे टेरिटरी एटसेट्रा के लिए।
तो इसका मतलब यह है कि टू फ्रंट वॉर हो सकता है, लेकिन हमारे लिए चाइना एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है pakistan से भी ज्यादा, क्योंकि pakistan आउटराइटली लड़ाई नहीं कर सकता है, राइट। तो ये एक्सपर्ट्स का कहना है, सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स ये कहते हैं। तो इस चीज का सॉल्यूशन क्या है? देखिए, अगर हम लोग इस आर्टिकल की बात करें, हैप्पीमैन जेकब india pakistan एक्सपर्ट कह सकते हैं हम उनको, india pakistan रिलेशंस एक्सपर्ट। तो यहाँ बा-, काफी सारे प्रिस्क्रिप्शन दिए। पहला प्रिस्क्रिप्शन ये है कि india को एक पॉलिटिकली गाइडेड डॉक्ट्रिन बनानी चाहिए, यानी कि आप क्लियर कट बताइए विश्व को, यानी दोनों देशों को, एडवर्सरी जो है pakistan भी चाइना भी, कि हमारी ये पॉलिसी रहेगी अगर टू फ्रंट वॉर आएगा तो। टू फ्रंट वॉर में एक क्लियर कट पॉलिसी होनी चाहिए which should be politically defined, politically guided also. साथ ही साथ मिलिट्री कैपेबिलिटी को एनहांस करना बहुत जरूरी है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। देखिए, अगर हम लोग बात करें हमारे एयरफोर्स के बारे में, हम कहते हैं कि india की एयरफोर्स काफी स्ट्रांग है, राइट। चलिए मैं आपको बताता हूं हमारे पास कितने स्क्वाड्रन है। हमारे पास 30 एयरफोर्स स्क्वाड्रन्स है अभी, लेकिन बहुत सारे सिक्योरिटी कमिटीज ने, सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स ने मैंडेट किया है कि कम से कम 42 एयरफोर्स स्क्वाड्रन्स होनी चाहिए, यानी कि ऑलरेडी कम है हमारे पास। और अभी अगर हमें टू फ्रंट वॉर के लिए तैयार रहना है तो कम से कम 60 एयरफोर्स स्क्वाड्रन्स की जरूरत है, यानी कि हमें अपनी कैपेबिलिटी डबल करनी पड़ेगी एयरफोर्स के मामले में, which is our strong point. And think about army and navy, then वहां पे भी हमें कैपेबिलिटी बढ़ाने की बहुत बहुत जरूरत है, राइट। तो दो प्रिस्क्रिप्शन तो हो गई। इसके अलावा अगर हमें टू फ्रंट पे लड़ना पड़ा तो हम, हमें कौन मदद आ सकता है? हमें अपने नेबर्स मदद आ सकते हैं। तो नेबरहुड पॉलिसी बहुत जरूरी है। इनफैक्ट, uh, मोदी एडमिनिस्ट्रेशन की neighbourhood first policy is quite good and we have tried to mend fences with many of our neighbours. तो ये नेबर्स हमें जरूर काम आएंगे अगर टू फ्रंट वॉर होगा तो। Neighbourhood diplomacy is very very important. इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रिस्क्रिप्शन है to resolve the Kashmir puzzle. देखिए कश्मीर पजल क्यों? क्योंकि कश्मीर का सवाल ही है जो india और pakistan के बीच में प्रॉब्लम बना हुआ है, राइट। तो अगर india कश्मीर की जनता को अपनी साइड में करेगी, right, if Kashmir supports India then to a large extent the issue with Pakistan would be resolved and there would not be a two front war, there would be only one front war, China. तो याद रखना है कि अभी Pakistan is not a very big threat for India, but try to remember the biggest threat is China, and once China start some aggression, we can obviously expect that Pakistan will also start at least a small war or some sort of hybrid war. So it's a very, very important prescription, I would say a warning for our foreign policy makers कि तैयार रहें for a two-front war in the coming times. That's it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. Jai Hind.